नमस्कार, यहाँ पे आज हम बात करेंगे hunter 350 की नई कीमत के बारे में। सबसे बेस्ट मॉडल की हम बात करेंगे जिसे हम जानेंगे Retro Factory वाली वेरिएंट के नाम से। इसकी नई ऑन रोड कीमत क्या है, downpayment दोस्तों आपको यहाँ पर क्या देखने को मिलेगी, साथ ही बात करेंगे आपके राज्य में अभी ऑन रोड कीमत क्या चल रही है। गाड़ी के दोस्तों मीटर कंसोल की हम बात करेंगे, एनालॉग के लुक में आपको देखने को मिली है फुल डिजिटल मीटर, जिसमें आप स्पीडोमीटर की भी जानकारी देख पाएंगे। दोस्तों आपको मिल जाती है क्लॉक के साथ गियर पोजीशन इंडिकेटर भी, इको पॉइंट के इंडिकेशन आपको देखने को मिलेगी, ट्रिप की जानकारी आप देख पाएंगे जिसे आप जिसे कहते हैं ओडोमीटर, और साथ ही आपको फ्यूल की इंडिकेशन देखने को मिलेगी, एएम पीएम की आपको दोस्तों क्लॉक यहाँ पर शो करेगी, साथ ही आपको मिलेगी सर्विस ड्यू रिमाइंडर की इंडिकेशन। एबीएस इसमें आपको मिलता है डुअल चैनल वाली, लेफ्ट एंड राइट हैंड के इंडिकेशन आप यहाँ पर देख सकते हैं, गियर की आप इंडिकेशन यहाँ पर देख पाएंगे, साथ ही आपको बैटरी की भी इंडिकेटर देखने को मिलेगी। फैक्ट्री एडिशन में आपको दो कलर मिलेगी, पहली है ब्लैक, दूसरी है सिल्वर। ब्लैक में दोस्तों आपको काफी शानदार गाड़ी यहाँ पर देखने को मिलती है। स्टिकर के फॉर्म यहाँ पर आपको लिखा गया है Royal Enfield. Retro Factory वाली एडिशन में केवल आपको सामने ही मिलेंगे डिस्क ब्रेक, पीछे आपको मिलेंगे ड्रम ब्रेक। Hunter 350 के ब्रांडिंग आपको देखने को मिलती है काफी शानदार, और आपको मिल जाता है सीएट के ट्यूबलेस टायर। सिंपल आपको ग्रैब रेल यहाँ पर देखने को मिलती है, काफी आपको कंफर्टेबल सीट यहाँ पर मिलेगी। इसके एग्जॉस्ट की हम बात करेंगे, मैट कलर में आपको देखने को मिलती है, जो कि दोस्तों गाड़ी को दे रही है बेहतरीन लुक, और इंजन भी आपको मैट कलर में देखने को मिलती है। इसकी दूसरी कलर है सिल्वर में, जो केवल आपको टैंक यहाँ पर देखने को मिलती है सिल्वर में, सभी आपको ब्लैक ही देखने को मिलेगी, जो कि आपको पहले देखने को मिल रही थी मैट के लुक में। सिंपल लुक वाली इंडिकेटर आपको देखने को मिली। साथ ही दोस्तों गाड़ी को दी गई है काफी शानदार रेट्रो लुक यहाँ पर। तो इस वाली एडिशन की नई एक शोरूम कीमत अभी चल रही है एक लाख उनचास हजार नौ सौ। रजिस्ट्रेशन के आपको शामिल करने पड़ेंगे बारह हजार पाँच सौ, इंश्योरेंस के आपको शामिल करने पड़ेंगे दस हजार चार सौ। इन सभी कीमत को ऐड करने के बाद अभी आपको ऑन रोड कीमत देखने को मिलेगी पूरे यूपी और दिल्ली में एक लाख बहत्तर हजार रुपए से लेकर एक लाख छिहत्तर हजार नौ सौ रुपए के अंदर ही। इसके downpayment की हम बात करेंगे ऑन रोड कीमत के हिसाब से अगर आप करते हैं पचास हजार रुपए तक की downpayment तो आपको लोन अमाउंट लेना पड़ेगा एक लाख बाईस हजार रुपए का। साढ़े ग्यारह परसेंट अगर रहेगी फाइनेंस कंपनी की ब्याज दर तो दो साल के लिए मंथली किस्त आपकी बन रही है छह हजार दो सौ रुपए की। ढाई साल की हम बात करेंगे मंथली किस्त आपकी बन रही है पांच हजार दो सौ रुपए की। तीन साल की हम बात करेंगे मंथली किस्त आपकी बन रही है चार हजार पांच सौ रुपए की। अगर आप अपने महीने की ईएमआई को और भी कम करना चाहते हैं तो आपको downpayment अमाउंट को बढ़ाना पड़ेगा। तो अगर आप करते हैं पचहत्तर हजार रुपए तक की downpayment तो आपको लोन अमाउंट लेना पड़ेगा नाइन्टी सेवन थाउजेंड का। साढ़े ग्यारह परसेंट के हिसाब से दो साल के लिए मंथली किस्त है पांच हजार रुपए की। ढाई साल के लिए मंथली किस्त है चार हजार एक सौ रुपए की। तीन साल की हम बात करेंगे छत्तीस सौ रुपये आपकी मंथली किस्त यहाँ पर बन रही है। अभी आपको Retro Factory वाली एडिशन की कीमत पड़ रही है महाराष्ट्र में एक लाख उन्नासी हजार तीन सौ यानी कि one lakh seventy nine thousand. वहीं बिहार के पटना में आपको एक लाख छिहत्तर हजार, छत्तीसगढ़ के भिलाई में एक लाख बहत्तर हजार, गुजरात की हम बात करेंगे एक लाख अड़सठ हजार, राजस्थान में एक लाख इक्यासी हजार, वहीं झारखंड के जमशेदपुर में एक लाख चौहत्तर हजार, वेस्ट बंगाल के हावड़ा में आपको एक लाख छिहत्तर हजार दो सौ रुपए करीब आपको देखने को मिलेगी। इनमें दोस्तों आपको दो हजार रुपए से लेकर पच्चीस सौ रुपए तक आपको अंतर देखने को मिल सकता है, क्योंकि हमने शामिल नहीं किए हैं कोई भी एक्सेसरीज के चार्ज। गाड़ी दोस्तों आपको मिलती है थ्री फोर्टी सीसी इंजन के साथ वेट है करीबन 177 किलोग्राम, फ्यूल टैंक आपको मिल जाती है 13 लीटर की और पावर आपको देती है 20.2 बीएचपी की। ये थी hunter 350 Retro edition के बारे में कीमत की अपडेट, जिसे आप फैक्ट्री एडिशन भी कह सकते हैं। इसमें आपको दो और वेरिएंट देखने को मिलती है, कीमत आगे आपको बताऊंगा। सब्सक्राइब करिएगा चैनल को, वीडियो को लाइक करिएगा। Thanks for watching, stay tune with Pawan.